Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Diya Aur Bati Hum में आप आगे देखेंगे कि संध्या देखती है कि मालती जी के रूम में कोई उनके डॉक्यूमेंट्स छू रहा है और वो रंगे हाथ पकड़ लेती है उन्हें। और फिर वो कहती है, जल्दी बताओ तुम कौन हो? इतने में आप देखेंगे मालती जी आ जाती है, वो कहती है, ये मेरा बेटा है। और फिर इतने में संध्या कुछ नहीं बोलती, वहाँ से चली जाती है। फिर आप देखेंगे मालती जी से उनका बेटा शेखर कह रहा है कि वो वो ज़मीन बेच दे। इधर आप देखेंगे संध्या बाहर निकलती है तो एमली उसकी हँसी बनाती है और फिर इतने में कहती है, पहले राजीव सर बचे थे और अब ये शेखर पिटते बच रह गया। फिर आप आगे देखेंगे कि एमली और संध्या दोनों वहाँ से चली जाती हैं। इतने में फिर आप आगे देखेंगे कि मालती अपने बेटे को वहाँ से निकाल देती है, कहती हैं कि तुम यहाँ से चले जाओ, मैं ये ज़मीन नहीं नहीं बेचूँगी। फिर आप आगे देखेंगे कि संध्या और सूरज अपने घर लौट जाते हैं और रात में अपने घर को पहुँचते हैं। फिर वो लोग बहुत शांति से अंदर जाते हैं, दरवाज़ा बंद करते हैं, बिना कोई शोर किए वो अपने कमरे में जाते हैं और अपने कमरे में जाने के बाद वो अंदर गेट खोलकर लाइट ऑन करते हैं और फिर वहाँ पंखा खोलते हैं। इतने में आप देखेंगे कि पंखा वहाँ पे गिर जाता है और पलंग उनका टूट जाता है और भाबो और बाबा साहब जग जाते हैं। सब अपने अपने कमरे से निकल के बाहर आ जाते हैं, पूछते हैं क्या हुआ। फिर भाबो कहती है कि ऐसा लग रहा है कि सूरज के कमरे से कोई आवाज़ आई है, वहाँ पे कुछ गलत हुआ है। फिर वो लोग जाकर सूरज के कमरे में देखते हैं और फिर सूरज और संध्या के कमरे का पंखा गिरा पड़ा है। और इतने में देखेंगे गेट खुला हुआ है। आप आगे देखेंगे कि भाभो और बाबा साहब वहाँ पहुँच जाते हैं और संध्या बिंदनी से कहते हैं, तुम लोग ठीक तो हो ना? और इधर पंखा देखते हैं कि जब वहाँ पे बेड पे पड़ा बेड टूट गया है और वो कहते हैं, लाख लाख शुक्र है तुम दोनों बच गए। इधर आप देखेंगे कि संध्या वहाँ पे कुछ बोलना चाहती है, फिर वो कुछ नहीं बोलती है। फिर बाबा साहब कहते हैं, तुम लोग ठीक हो, बस यही चाहिए और कुछ नहीं। इधर आप देखेंगे कि मीना जो है वो शक कर रही है कि पंखा गिर गया, इनको कुछ नहीं हुआ। इधर भाभो संध्या को गले लगा लेती हैं। इधर मीना को शक हो रहा है कि पंखा गिर गया नीचे, उनको कुछ नहीं हुआ। वो शक कर रही है, कुछ बोल नहीं रही है। वो कुछ जांच पड़ताल के लिए बढ़ती है तो उसके पैर में टेबल का कोना लग जाता है, वो रोने लगती है, कहती है। फिर इतने में चतुरी देखती है कि संध्या भाभी सा का आई कार्ड पड़ा है, वो छुपाने छुपाने के लिए आगे बढ़ती है और मीना भाभी सा से कहती है, आपको ऐसी हालत में नहीं चलना चाहिए, आप एक जगह बैठो, कुछ हो जाता तो। फिर भाभो से कहती है कि संध्या भाभी सा का सूरज सा का बिस्तर हॉल में लगा देती हूँ, बहुत रात हो गई है, अब सबको सोना चाहिए, पलंग की बातें बुस्त की बातें तो आप सुबह भी कर सकते हैं। फिर भाभो कहती है हाँ ठीक है, इन लोगों का बिस्तर हॉल में लगा दे। फिर भाभो वहाँ से चली जाती हैं। भाभो किचन में जाती हैं और वहाँ पे मीना भी आ जाती है, जिसमें भाभो हल्दी वाला दूध बना रही हैं। और आप देखेंगे कि मीना भाभो के दिमाग में शक डालती है कि पलंग टूट गया, पर जेठानी जी को कुछ नहीं हुआ, सूरज सा को कुछ भी नहीं हुआ। इधर भाभो कहती तू चाहती क्या है कि उनके चोट लग जाती है? फिर भाभो कुछ नहीं बोलती हैं, फिर उसकी बातें सुनती हैं। वो कहती है मैं तो कुछ ना बोलूँ और ये सब बातें तो बाद में भी हो सकती हैं, लेकिन बात है कि जब दोनों लोग पलंग पे नहीं सोते हैं फिर टावर कैसे होगा? और भाभो सोचने लगती हैं, वो कहने लगती है कि भाभो टावर की तैयारी कर रही हैं कि टावर आएगा, पर कैसे आएगा, दोनों तो साथ में सोते नहीं हैं। और भावो सोचने लगती है, कुछ नहीं बोलती हैं। फिर कहती है मैं भी कैसी बातें कर रही हूँ, अब मैं चलो अपना काम करती हूँ। फिर इधर देखेंगे कि भावो सोचने लगी हैं और फिर वो भावो कहती हैं कि चलिए ले दूध लेके और संध्या बींदड़ी को दे आ जा करके, और वो चली जाती है वहाँ से। वो भाभो को दिमाग में शक डाल देती है और वहाँ से चली जाती है। फिर आप आगे देखेंगे भाभो हॉल में जा कर के ये चेक करती हैं कि संध्या और सूरज सो रहे हैं कि उनके बीच में रिश्ता कैसा है। इधर आप देखेंगे कि भाभो का शक यकीन में बदल जाता है कि भाभो सही सोचती हैं कि हाँ मीना सही कह रही थी। फिर आप आगे देखेंगे कि भाभो वहाँ पे देखकर सोचने लगती हैं कि कुछ करना होगा, ऐसे तो काम नहीं चलेगा। फिर भाभो अपने कमरे में आती हैं और बाबा साहब के लिए पानी लाती हैं। बाबा साहब कहते हैं कि अच्छा हुआ संतोष तू आ गई, ये गर्म पानी की थैली है, मेरे पहुंच नहीं रही है, तू सही से लगा दे। फिर संतोष कहती है कि मुझे आपसे कुछ बात करनी है संध्या बिंदड़ी और सूरज के बारे में। तो बाबा साहब कहते हैं अब क्या संध्या ने कर दिया? तो वो बताती है कि उनके बीच में रिश्ता वैसा वाला नहीं है, मैं सोच रही हूँ कि वंश बढ़ जाए। फिर आप देखेंगे कि संध्या बिंदड़ी और और बिंदड़ियों की तरह नहीं है, जैसे कि और होती है वो थोड़ी अलग है, वो अपनी तरफ से पहल नहीं करेगी। फिर सोचती है कि हमें ही कुछ करना पड़ेगा। तो बाबा साहब इतना बात करते करते सो जाते हैं। फिर वो कहती है कि इनकी तो आदत है, इनसे कोई ज़रूरी बात करो तो ये सो जाते हैं। फिर संतोष सोचती है हमें ही कुछ करना पड़ेगा। संतोष फिर बाबा साहब से कहती है कि चलो कोई नहीं, अब सुबह ही देखेंगे। फिर आप देखेंगे संतोष ये सब बातें बाबा साहब से करती है और फिर कुछ नहीं बोलती है, ये अपनी बातें मनी मन दोहराती रहती है कि कुछ तो करना पड़ेगा। फिर आप आगे देखेंगे कि संतोष सुबह हो जाती है, फिर वो अपने कमरे से बाहर निकलती है तो मीना उससे टकरा जाती है। तो फिर वो कहती है कि देख के नहीं चल सकती है। फिर इतने में आप देखेंगे कि मीना देखती है कि बाबू मीना से कुछ छुपा रही है। तो वो पूछती है कि बाबू ये थारे हाथ में क्या है? तो वो बाबू कुछ नहीं बताती हैं कि चल अपना काम देख, और वहाँ से वो चली जाती हैं। फिर वो देखती है कुछ तो है, ये जा रही हैं संध्या के पास में। तो फिर वो देखती है कि इधर संध्या नहा के निकली है और सूरज उसको देख रहा है। इधर बाबा उसके कमरे में पहुँच पहुँच जाती हैं। इधर सूरज संध्या को साथ में देखती हैं। फिर सूरज वहाँ पे थोड़ा शर्म महसूस करता है तो फिर वहाँ से कहता है मैं पंखे के लिए मैकेनिक को ले आता हूँ, और वहाँ से चला जाता है। फिर आप आगे देखेंगे कि बाबू संध्या के कमरे में जाती है और बाबू संध्या के हाथ में लड्डू गोपाल की मूर्ति देकर कहती है कि ये थारे लिए है, और इधर मीना देख रही है। फिर मीना सोचती है कि इनके लड़का हो जाए, कहीं मेरे लड़की, मेरे ठाकुर जी लड़का हो जाए, इनके लड़की हो जाए। फिर आप आगे देखेंगे कि इधर संध्या जी सोचती है कि भाभो उसके लिए बाल गोपाल की मूर्ति लाई हैं। और मीना ये सब देख करके बहुत परेशान है कि कहीं मेरे चोरी ना हो जाए, फिर मेरा तो यहाँ पे राज ही नहीं चलेगा। फिर आप आगे देखेंगे, संध्या देखती है कि वो मूर्ति देखकर वो सोचती है कि कल पंखा गिर गया, इसीलिए बापू परेशान हो रही है, मेरे लिए मूर्ति लाई। वो टेबल पे मूर्ति रख देती है और पढ़ाई करने लगती है। फिर आप देखेंगे कि भाभो हैं, वो बाबा साहब को चाय देती हैं और वो कहती हैं कि हमें ही कुछ करना पड़ेगा। और इतने फिर आप देखेंगे कि भाभो बैठी है और फिर सामने से मीना आ रही है और मीना से वो कहती है, तू जो सच सवर के कहाँ जा रही है? तो मीना कहती है बाबू से कि बाबू, मैं तो वैसे ही दिखे ही सुंदर हूँ, मैं टीका और काजल लगा लेती हूँ और लिपस्टिक लगा लेती हूँ, बस मैं तो पहले से ही इतनी सुंदर हूँ। तो बाबू कुछ नहीं बोलती हैं। फिर बाबू कहती है कि तू कहाँ, तू जहाँ जा रही है तू जा, मुझे अपनी लाली लिपस्टिक दे जा। फिर बाबू से बाबा साहब पूछते हैं, तू लाली लिपस्टिक का क्या करेगी? इतने में फिर मीना कहती है, लाली लिपस्टिक लाली लिपस्टिक क्यों? बाबू कहती है, तू दे रही है, ला रही है कि नहीं ला रही है? फिर बाबू कहती हैं, तू लाली लिपस्टिक लेके आ। फिर संध्या को आवाज़ देती हैं। फिर आप आगे देखेंगे कि भाबो फिर उससे कहती हैं, मीना आती है, मीना अपनी लाली लिपस्टिक लेके आती है। तो बाबा साहब कहते हैं, तू लाली लिपस्टिक का क्या करेगी? फिर मीना कहती है, भाबो ये लो। तो भाबो लाली लिपस्टिक देखती हैं और भाबो क्या कहती हैं कि ये तेरी फेंकने वाली है, तू ये ले आई है। तो मीना कहती है कि बाबू मैंने यही लगाई है। तो भाबो कहती है, चल अपनी अलमारी की चाबी मुझे दे। तो मीना कहती है अच्छा भाबो मैं ला रही हूँ, मैं अच्छी वाली नई वाली लेके आ रही हूँ। तो बाबा साहब कहते हैं, तू क्या करेगी? फिर भावो संध्या को बुला लेती है। संध्या आ जाती है। संध्या से कहती हैं कि तू ये खाने का डब्बा लेके सूरज के पास चली जा, उसको खाना खिलाया जाकर। फिर संध्या जाने लगती है तो बाबा कहती है, ऐसे जाएगी तू बैठ। भावो उसकी चुटिया करती हैं, बाल उसके।